Hey guys and welcome back to our new another video. And guys आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि गाइस अगर आप व्हाट्सएप अगर यूज़ करते हो, अगर व्हाट्सएप के अंदर कोई भी स्टेटस को अगर आपने म्यूट कर दिया है तो गाइस वो जो म्यूट हुआ स्टेटस है वो आपको दिख नहीं रहा है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, या फिर गाइस आपने अगर किसी स्टेटस को अगर म्यूट कर दिया है और आप उसको अगर unmute करना चाहते हो तो ये आप कैसे कर सकते हो, इन्हीं सब चीज़ों के जो है गाइस बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। गाइस अगर आप इस चैनल पर नए हो और अभी तक इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए हम जो है इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर गाइस आपने अगर किसी भी स्टेटस को अगर म्यूट कर दिया है तो गाइस सबसे पहले हम करते क्या हैं, किसी भी एक स्टेटस को जो है गाइस हम म्यूट कर देते हैं। तो गाइस कुछ इस तरीके से हम स्टेटस के ऊपर लॉन्ग प्रेस करते हैं, म्यूट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं। और गाइस अब जो है हमने किया क्या है, हमने एक स्टेटस को जो है म्यूट कर दिया है। और गाइस अब जो है अगर हम नीचे के साइड में आते हैं तो गाइस नीचे के साइड में आने के बाद हमें जो है गाइस यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा म्यूटेड अपडेट का। तो गाइस अगर हम इस म्यूटेड अपडेट के ऑप्शन के ऊपर जो है अगर क्लिक करेंगे तो गाइस वो जो म्यूट हुआ स्टेटस होगा हमें यहाँ पर जो है गाइस देखने को मिल जाएगा। तो गाइस अब जो है जो प्रॉब्लम वाली बात है वो यहीं पर है। मेरे मोबाइल में तो जो है कि मैं नीचे के साइड में आता हूँ तो मुझे म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लेकिन गाइस अगर मान लो आपने कोई स्टेटस अगर म्यूट किया है और आपको अगर ये म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन अगर देखने को नहीं मिल रहा है गाइस अब ऐसे कंडीशन में आपको करना क्या होगा, जैसे कि गाइस मैंने एक स्टेटस म्यूट किया है, स्टेटस म्यूट करने के तुरंत बाद जो गाइस मैं नीचे के साइड में आया हूँ तो मुझे म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल गया है। अब मैं जो है सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि अगर आपको स्टेटस अगर दिख रहा है तो गाइस आपको जो है उसको unmute करने के लिए आपको उसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है और unmute का ऑप्शन आपको दिख जाएगा और आपको जो है गाइस उस unmute वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके आपको जो है इस स्टेटस को सिंपली तरीके से जो है unmute कर लेना है। अब मैं आपको फुल डिटेल्स बताने जा रहा हूँ कि अगर आपको म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है या फिर म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है और उसके अंदर म्यूट हुआ स्टेटस ही अगर आपको देखने को नहीं मिल रहा है तो गाइस आपको क्या करना होगा, अगर आपने कोई स्टेटस अगर म्यूट कर दिया है और म्यूट करने के बाद अगर वो स्टेटस यहाँ पर म्यूटेड अपडेट के अंदर अगर आ चुकी है, जैसे कि गाइस मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू जो है समझाने की कोशिश करता हूँ। आप मान लो आपका कोई दोस्त है और आपने अपने दोस्त का जो स्टोरी है उसको आपने म्यूट कर दिया। अब म्यूट कर देने के बाद जो वो स्टोरी होगी उसकी वो यहाँ पर यानी कि म्यूटेड अपडेट के ऑप्शन के अंदर आ जाएगी और आपको जो है इस बाहर के साइड में कुछ इस तरीके से म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा और उस म्यूटेड अपडेट वाले ऑप्शन के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है उसकी स्टोरी आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर आपको म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन ही अगर देखने को नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब ये है कि जिसका स्टेटस आपने म्यूट किया है उसने अपने स्टेटस को या तो डिलीट कर दिया है या फिर तो जो 24 फोर आवर्स होते हैं उसके बाद अपने आप कोई भी स्टोरी डिलीट हो जाती है, उस तरीके से जो है उसकी स्टोरी डिलीट हो गई होगी। तो गाइस मैं क्लियरली अगर बताऊं तो आपको ये म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन तभी देखने को मिलेगा, यानी कि अगर आपको म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन अगर देखने को नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब ये है कि जिसका स्टेटस आपने म्यूट किया है उसका स्टेटस जो है डिलीट हो गया है। जब वो बंदा, जिस बंदे का स्टेटस आपने म्यूट किया है, जब वो वापस से दोबारा से जो है अपने व्हाट्सएप के अंदर स्टोरी लगाएगा तभी आपको जो है म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा और जो स्टोरी वो लगाया होगा, जो नया स्टोरी वो लगाया होगा, वो स्टोरी आपको नीचे के साइड में देखने को मिलेगी। और तभी जो है गाइस आपके स्टेटस के ऊपर लॉन्ग प्रेस करके अनम्यूट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके आप उसकी जो है स्टोरी को आप अनम्यूट कर सकते हो। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, नीचे के साइड में आना होगा और चेक करना होगा कि कहीं उसने जो है नया स्टोरी लगाया तो नहीं है। अगर वो नया स्टोरी लगाया होगा तो आपको म्यूटेड अपडेट का ऑप्शन दिखेगा और आप जो है गाइस म्यूटेड अपडेट के ऑप्शन के ऊपर इस तरीके से क्लिक करके उसके नए स्टोरी को भी चेक कर सकते हो। सो I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। गाइस अगर आप इस चैनल पर नए हो और अभी तक इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो।